Hello friends, welcome to my channel latest talks. तो दोस्तों यहाँ पर एक और बड़ी सरकारी भर्ती निकल चुकी है जिसमें कि एक हज़ार से भी ज़्यादा पदों पर भर्ती होनी है। योग्यता सिर्फ दसवीं पास मांगी गई है। और दोस्तों इसके अलावा सभी डिटेल्स यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ, क्या एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन एज लिमिट मांगी गई है। तो बने रहिए इस वीडियो मेरे साथ लास्ट तक। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले वीडियो लाइक जरूर कर दीजिए। दोस्तों साथ ही साथ मैं बताना चाहूँगा, अगर आप एमपी के शिक्षक भर्ती वर्ग एक वर्ग दो इसके अलावा किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पे MP Pariksha ऐप के द्वारा यहाँ पर तैयारी कराई जा रही है, जिसमें कि ऑनलाइन टेस्ट सीरीज आपको प्रोवाइड कराई जा रही है, जिसमें अगर आप हमारा कूपन कोड अप्लाई करते हैं L E T O C T fifty तो पूरा पचास परसेंट का ऑफ पाएँ। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन चेक करें। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सभी यहाँ पे भर्ती निकली। अगर टोटल वैकेंसीज की मैं बात कर लूँ तो एक हज़ार चौवन यहाँ पे वैकेंसीज हैं। और दोस्तों कुल मिलाकर एमपी को मिलाकर टोटल चौंतीस जगह पे यहाँ पे भर्ती निकली, यानी एमपी में भोपाल में भर्ती है दोस्तों, जिसमें कि दोस्तों आप यहाँ पर मैं टोटल वैकेंसीज तो ऑलरेडी बता चुका हूँ एक हज़ार चौवन है। अब यहाँ पर किस चीज़ में किस पोस्ट पे क्या एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन के साथ भर्ती है, तो दोस्तों बने रहिए इस वीडियो मेरे साथ। यहाँ पे सिक्योरिटी असिस्टेंट की पोस्ट आई है दोस्तों INTELLIGENCE BUREAU में, जो कोई जो कि दोस्तों ministry of home affairs government of India के अंतर्गत आता है। अब यहाँ पे मैं वैकेंसी आप देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप वैकेंसीज का। भोपाल में हिंदी लैंग्वेज आपकी कंपलसरी, जिसमें कि नौ पोस्ट जनरल की हैं और कुल मिलाकर सत्रह पोस्ट है यहाँ पे। और सभी जगह यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब थोड़ा डिटेल में क्वालिफिकेशन की अगर बात कर लेते हैं तो नेम ऑफ पोस्ट क्या है दोस्तों, यहाँ पे सिक्योरिटी असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव की पोस्ट है। अब दोस्तों इसमें ग्रुप सी के लिए यहाँ पे पोस्ट रहेगी। पे स्केल आपको बहुत अच्छा यहाँ पे मिलने वाला है, बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ ग्रेड पे, जिसका दो हज़ार रहेगा। और दोस्तों यहाँ पे सेवन्थ सी पी सी के, के थ्रू रिवाइज रहेगा। अब इसमें क्वालिफिकेशन क्या है तो टेंथ पास आपके होना चाहिए या फिर उसके इक्विवेलेंट होना चाहिए। और दोस्तों आपको एक किसी भी लोकल लैंग्वेज ज़रूरी है आपको होने के लिए, यानी आप जिस भी शहर में जा रहे हैं तो वहाँ की लोकल लैंग्वेज आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और लोकल लैंग्वेज दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं सेकंड नंबर के कॉलम में आपको दिया हुआ है सभी जगह यहाँ पे कौन-कौन सी लैंग्वेज कंपलसरी हैं। अब दोस्तों यहाँ पे इसेंशियल मैंने बता दिया क्वालिफिकेशन क्या है। अब एज लिमिट की बात कर लेते हैं तो सत्ताईस साल से ज़्यादा आपकी एज लिमिट नहीं होनी चाहिए। और जो दोस्तों रिजर्वेशन सबको मिलता है वो यहाँ पे भी मिलेगा। एस सी एस टी के लिए फाइव ईयर्स, ओ बी सी के लिए थ्री ईयर्स और बाकी दोस्तों सभी लोगों को जो मिलता है आप यहाँ पर देख सकते हैं अपने अनुसार आप जिस भी कैटेगरी में आते हैं। अब दोस्तों थोड़ा सा डिटेल में अगर बात कर ले तो किस तरह से यहाँ पे सिलेक्शन होना है, तो दोस्तों यहाँ पे सिलेक्शन अगर देखा जाए तो तीन टायर में इसका सिलेक्शन होना है, जिसमें कि दोस्तों पहला आपका एग्जाम होगा जो कि सौ मार्क्स का होगा, दो घंटे का एग्जाम होगा। उसमें दोस्तों आपके अगर क्वेश्चन चार सेक्शन रहेंगे, जिसमें जनरल अवेयरनेस चालीस क्वेश्चन रहेंगे, एप्टीट्यूड के बीस क्वेश्चन, रीजनिंग के बीस क्वेश्चन और इंग्लिश लैंग्वेज के बीस क्वेश्चन जो कि मल्टीपल चॉइस रहेंगे। उसका सेकंड टायर की अगर बात कर लें तो क्वालिफाइंग मार्क्स रहेगा, क्वालिफाइंग पेपर रहेगा जिसमें कि दोस्तों डिस्क्रिप्ट, डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा, जिसमें कि आपको एक पैसेज लिखना, पैसेज दिया जाएगा पाँच सौ वर्ड्स का लोकल लैंग्वेज में। और दोस्तों सेकंड उसका सेक्शन जो रहेगा वो स्पोकन एबिलिटी, जो कि दोस्तों इंटरव्यू के टाइम पर असेस्ट किया जाएगा। अब दोस्तों एक थर्ड आपका टायर भी होगा जिसमें इंटरव्यू पर्सनैलिटी टेस्ट होगा। तो दोस्तों यहाँ पर चालीस चालीस मार्क्स का आपका सेकंड टायर सेकंड टायर में दो सेक्शन, एक चालीस मार्क का होगा, एक दस मार्क का होगा और दोस्तों जो थर्ड टायर टोटल पचास मार्क का होगा। तो दोस्तों अगर तीनों की बात कर लेते हैं, यहाँ पर तीनों जो टायर है वो मिलाकर 200 मार्क्स का यहाँ पे पेपर होना है। और दोस्तों सिलेक्शन जो है उसके यहाँ पे बता दूँ वन फोर्थ यहाँ पे मार्क्स की रॉन्ग आंसर रहेगी, यानी निगेटिव मार्किंग आपकी वन फोर्थ रहेगी। अब दोस्तों on the basis of tier one exam, अब दोस्तों जो टायर फर्स्ट का जो एग्जाम दोगे उसके अनुसार यहाँ पे टायर सेकंड और टायर थ्री थर्ड के लिए आपको वैकेंसीज के लिए चुना जाएगा। तो शॉर्ट लिस्टिंग होगी दोस्तों टायर फर्स्ट से टायर थर्ड तक। तो दोस्तों आपको सभी जगह यहाँ पे अच्छे से परफॉर्म करना है। इसके अलावा किसी तरह का डाउट क्वेरी सेशन यहाँ पे होता है तो आप बिल्कुल कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं किस तरह से आपको अप्लाई करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो वेबसाइट दिख रही है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, यहाँ पे जाके आपको अप्लाई करना है। जिसके दोस्तों आप बता दूँ लास्ट डेट आप दस ग्यारह यानी दस नवंबर इसकी लास्ट डेट रहने वाली है, बीस तारीख से एग्जाम फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। और दोस्तों एग्जाम फीस मात्र पचास रुपये रखी गई है। और दोस्तों यहाँ पे मैं लगभग सभी चीज़ आपको क्लियर कर चुका हूँ। इसके अलावा किसी भी तरह का डाउट क्वेरी सजेशन होता है तो बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। दोस्तों पचास रुपये यहाँ पे लगेगी जनरल और ओबीसी कैटेगरी के लिए, बाकी S C S T ex man सभी के लिए फीस नहीं लगने वाली है। तो दोस्तों धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम। किसी तरह का डाउट क्वेरी सजेशन कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। वीडियो लाइक जरूर कर दियो, चैनल सब्सक्राइब नहीं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिए। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।